दोस्तों, बहुत कम एक्टर्स हैं जो कॉमिक रोल्स में जिस तरह ऑडियंस को हंसा सकते हैं, उसी आसानी से विलनी में या विलनिश रोल्स करने में लोगों में दहशत फैला सकते हैं। और आज हमारे स्टूडियो में ऐसे ही एक बहुत बहुत बढ़िया बेहतरीन कलाकार है। Friends, please welcome Anupam Kher. Anupam ji, welcome to Bollywood business.
Thank you, thank you so much.
Um, कभी आ, रुला भी सकते हैं।
रुला रुला भी सकता हूँ।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल। बट मुझे ये बताइए, जब आप इंडस्ट्री में आए, अ, हर इंसान कुछ सोच कर आता है ना कि मैं इस टाइप के रोल्स प्ले करूंगा, आपने कभी सोचा या जैसे रोल्स आए आप लेते गए?
नहीं नहीं, it was a conscious effort मेरे मन में कि ये जो मिथ ऑफ टाइप कास्टिंग है हमारी हिंदी फिल्म फिल्मों में, खासकर जब एटीज़ में मैं यहाँ अर्ली एटीज़ में आया था, uh, मैं ट्रेंड एक्टर था नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से, तो मुझे मैंने कहा था कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं इस मिथ को ज़रूर तो, तोड़ूंगा। बट मुझे नहीं पता था कि पहली फिल्म मुझे एज एन ओल्ड मैन मिलेगी सारांश में।
Correct.
But if you, it was a conscious effort that Subhash Subhash ji की फिल्म में राम राम लखन में और डिफरेंट, और डॉक्टर डैंग डिफरेंट, आखिरी रास्ता डिफरेंट, संसार डिफरेंट, और ये दौर चलता चला गया। एक्टर्स की खुद की इनसिक्योरिटी जो होती है वो उनको फिक्स कर दे कि मैं इस तरह के रोल करता हूँ।
मैं इस तरह, हाँ, Because इसमें चल गया।
हाँ हाँ,
मगर आप, आप तो सोच कर आए थे कि अगर हो सके तो मैं ये टाइप कास्टिंग को तोड़ दूंगा, मगर प्रोड्यूसर्स कैसे आप में विश्वास करने लगे या how were you offered such roles?
I was I was delivering. You see, luckily Saransh के बाद एक अच्छी फिल्म मिली मुझे, because वैसे जॉनर में की तो कोई फिल्म नहीं बन रही थी, तो मुझे राहुल रवेल साहब की फिल्म मिली अर्जुन, जिसमें एक अच्छे इंसान का आदमी था और एंड में पता लगता है कि ये तो विलन है।
Naturally
फिर सुभाष जी जब मुझे मिले थे तो मैंने उनको जाके कहा था, उन्होंने कहा मेरी फिल्म में मेन विलन का रोल है, तो मैंने कहा मैं कर सकता हूँ।
you were confident? हाँ,
I was confident. अब work wise I was not ever shaky. Puran Chand Rao ji को जब वो आखिरी रास्ता करने वाले थे तो उन दिनों अमिताभ जी की डबल रोल की फिल्म थी, बहुत बड़ी थी, तो उन्होंने मुझे सदाशिव अमरापुरकर का रोल ऑफर किया था, which was a villain's role.
सही।
I was not very keen on that. तो मैंने कहा जो उसके फ्रेंड का दोस्त है, वो फ्रेंड का रोल है, वो कौन कर रहा है? तो कहते हैं अभी तो हम ढूंढ रहे हैं। मैंने कहा प्लीज़ मुझे वो दे दीजिए, मैं वो करता हूँ। So that's how I think things kept happening.
Happening.
And then of course Khosla Ka Ghosla और शोला और शबनम और at that time. And but I have reinvented myself now more in the last five six years, right from Khosla Ka Ghosla to Mister to Wednesday to Special छब्बीस, एंड I have बड़ी अच्छी अच्छी फिल्में अभी आ रही हैं।
That's very interesting. एक दौर था जब हर फिल्म में आप नजर आते थे।
जी जी
Films were not complete without Anupam Kher. कोई भी कभी
जी, जावेद साहब का एक जुमला था ना, you can not make Hindi films without two things, film Rostock and Anupam Kher.
<laughs> और फिर सडनली देखते ही देखते आप सीन से गायब हो गए। बहुत एक दौर आया जब बहुत कम फ़िल्में आती थी फिर धीरे धीरे आपकी फ़िल्में आने लगी मगर they were few and far between. तो ऐसा दौर क्यों आया? कॉन्शियस डिसीज़न था कि
या because I think Komal ऐसा हो गया था कि मैं थोड़ा सा अपने मैं एक मोनोटनी में आ गया था। Because variety के भी कितने पहलू पेश करें। Because the scripts were the same so I said I need to take a break to again to reinvent myself और फिर बीच में मैं वो मुझे टाइकून बनने का शौक हो गया था तो मैंने फ़िल्म अपने कुछ टेलीविज़न कंपनी शुरू कर दी थी। I faced lot of losses in that फिर मैंने स्कूल खोलने की सोची। और जब स्कूल खोलने की सोची तो मैंने कॉन्शियसली दो तीन साल का बिल्कुल विश्राम लिया क्योंकि मैंने कहा कि इस स्कूल में मुझे पूरी अपनी शिद्दत से अपना मन लगाकर इसको एस्टेब्लिश करना पड़ा करना है और उसके लिए मेरी हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी थी।
हम्म हम्म हम्म
Now school has been there for the last ten year it's doing very well हमारे स्कूल को 22 दुनिया के सबसे यूनिक स्कूलों में से एक स्कूल कहा जा कहा गया by French TV Robert De Niro school में आए।
hmm
अब वो हो गया तो अब मैं थोड़ा सा ऑल्सो इस पूरे वक्फे में मैंने जो ब्रेक लिया उसमें मुझे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली बहुत सारी चीज़ें करने को लगी। तो अब मैं उसी शिद्दत से काम करता हूँ बट स्टार्टिंग फ्रॉम ज़ीरो
मगर इस इंडस्ट्री में एक्टर्स कॉम में जो कम्युनिटी होती है उनमें इतनी इनसिक्योरिटी होती है कि मैं अगर मना करूँ तो कोई भी फ़िल्म को लेकर मैं अगर मना करूँ तो कोई और लेकर चला जाएगा and you know I might lose out on work I might lose out on more films. एक फ़िल्म के लिए जब लोग ऐसा सोचते हैं आपने तो दो तीन साल गुजार दिए without really getting without really accepting offers तो वो
मैंने एक प्ले किया अपनी जीवनी पर आधारित कुछ भी हो सकता है। उस प्ले में मैंने अपनी जितनी भी परेशानियाँ थी जितनी भी मेरी नाकामयाबियाँ थी या जितने भी मेरी इनसिक्योरिटीज़ थी जितने भी मेरे इश्यूज फेलियर्स के थे वो सब मैंने उस पर उनके बारे में बता ज़िक्र किया था और मैं हंसा था उन सब पर। I had made fun of all that that play took away the fear of failure out of my life. Luckily, a play based on my failures gave me the most important success and money. तो मैं फिर उस कैटेगरी में नहीं आता हूँ कि जो इस बात से इनसिक्योर होता है। जो काम मुझे आता है उसके बारे में इनसिक्योर नहीं हो सकता। There was a time when I was working with almost everybody but what I discover जो नए लोग आने शुरू हुए ना जैसे मैंने uh, शायद आपने गौर नहीं किया मैंने मैक्सिमम नए डायरेक्टर के साथ फ़र्स्ट टाइम डायरेक्टर के साथ काम किया चाहे वो दिवाकर है चाहे वो नीरज पांडे है चाहे वो अयान मुखर्जी है वो पहली बार उनकी सब फ़िल्मों में काम किया because I started enjoying with working with them एक तो क्लैरिटी उनकी बहुत थी और पैशन बहुत था।
डायरेक्टर्स के साथ काम किया।
But there is a very famous line by Osho if you try you risk failure if you don't you ensure it so I I didn't really feel insecure about it.
<laughs> Correct. कहीं आपको ऐसा लगता है कि ओम जय जगदीश से जब आप डायरेक्टर बने तो आ, कम काम आपकी तरफ आने लगा, बिकॉज इंडस्ट्री में ऐसा माना जाता है अरे यार अनुपम तो now he is directing film, so I don't think he will do a film.
Sure, I am sure. फिर मेरे बहुत दोस्त हो गए ना ऐसे जो इस तरह की खबरें फैलाते थे। आ, ऐसे बहुत सारे लोग हो जाते हैं। आ, वो हो सकता है हंड्रेड परसेंट होता है कि अब तो वो डायरेक्टर बन गया, या अब वो बिजी रहता है, या अभी यार पता नहीं शायद बेंड इट लाइक बेकम जैसी फिल्म बाहर कर ली है, अब पता नहीं हिंदुस्तान में काम करना चाहता कि नहीं। या also then the directors get, I think they want to reinvent somebody else, you know. जैसे मैं आया तो I am sure I must have replaced somebody else, so somebody had to they said अच्छा यार इससे आप छोड़ो परे किसी एक ऐसी पिक्चर बनाते हैं जिसमें Anupam Kher नहीं है।
नहीं।
So I think that's a phase that keeps coming, but तीस साल हो गए, चार सौ एटी थ्री फिल्में हो गई हैं, four hundred eighty three films films.
483 films you have done, huh?
So I think that's a good good amount of films.
That's a fantastic uh, number, yeah.
Yeah yeah.
Uh, कहीं ऐसा भी था कि आप बहुत सारी फिल्में कर रहे थे इसलिए प्रॉपर uh, टाइम नहीं दे पा रहे थे अपने प्रोजेक्ट्स को, कभी ऐसा भी आपको महसूस हुआ या किसी ने आपको इस बात का जिक्र किया कि
I think मेरे को मनमोहन देसाई साहब ने बड़ी अच्छी बात कही थी जो तब बहुत लागू थी, अब शायद उतनी लागू नहीं होती, बट थैंक्स टू हिम मैंने प्ले में भी बोला इसका जिक्र कि अनुपम अपनी डायरी फुल रखना, जब तेरी डायरी फुल रहेगी तो तेरे पास हमेशा फिल्में रहेंगी, लोग तेरे को लेंगे because you are you have no time for them. The day you say that I have yes this month available, then they will go to somebody else.
ओह कि ये तो इसके पास तो काम नहीं है।
Depend, इसके पास तो काम नहीं है।
हाँ, हाँ।
There was a phase when I was just working monotonously. Mm. That's why I took the break. Mm-hmm. I didn't want to do that. Mm-hmm. Uh, तो ऐसे दौर में ऐसी बहुत सारी फिल्में होंगी, but you know now the cinema has completely changed.
बिल्कुल।
The marketing has changed.
तो अब वापस वो दौर आ रहा है where you want to be part of many films.
I am part of many films, and I'm very happy and very proud of uh, this fact. I can easily say that the films that are coming in the next two months or three months or one year or two years, they're completely different from one uh, character to another character. Earlier, I was running fast nowhere. Now I'm running, I'm walking slowly somewhere. I must be the only actor who runs an acting school. I must be the only actor who has written a book which is not an auto- autobiography, which is, which is a life coaching book. So when you, so I, I single out myself.
Which keeps you young um, in body and mind या ऐसा नहीं है?
It does. I think my young, जहाँ तक, thanks for saying that. <laughs> जहाँ तक young होने की बात है, it has more to do with my working with uh, the the younger generation.
Newer generation,
There is so much to learn from the young, younger generation. Mm-hmm. I don't allow anybody to call me thespian or uh, uh, veteran.
veteran.
I never, never. मतलब मैं अभी at least 30 साल तक, 30 साल तक तो मैं किसी को नहीं बोलने देने वाला।